वॉनिंग, अभी हम आफिस से आ रहे हैं, और मास लगा कर पूरा से पूरा frustration में दर्ध होता है और लग रहे हैं पुरा घार होता है। फ्रस्टम में कह भी लगाना है, तीन घंते लगाना एक दम लगधा है किक और कब निकाले लिए कब यूआ हो चैन आपज रहा है तो मौनिंग में केंपस वाले नहीं लोग रहते हैं क्योंकि बाहर वाले लोग सार दस में आते हैं और वह बैत होसो गरते हैं कि कि भी लोग डाउन है तो कम टाig में लीए ओफिश हो रहा है और तो अभी चल जारा लेकिन जब 9 से 6 होगा तो सब कोई का हालत खराब हो जाएगा मास्क लगा के जल्दी से मास्क घटे हम लोगों का जल्दी से सब कोई वैक्षिन ले और सुरक्षित रहे वैसे तो हम अभी वैक्षिन नहीं ले पाएंगे क्योंकि अभी हाल मही इसलिए तेटेगरे बुरा हेल्थ गेन हो चुका है और अपी अच्छे से इह पर जान देना है क्योंकि वैस्षीन भी लेना है कि अग्षाला हुटारक विवेगा तो अधीस में हम डाल डाल देंगे यह यह नुट भी लुट अब लुट गए आफिस से आने के बाद भूख लग रहा है पर नास्ते में खाके गयते हैं क्योंकि सुपह उतना हो नहीं पाता है कि कुछ बना के खाए और लेके जाए तो रेडिमेंट जो भी नास्ता रहता है जैसे दूद कॉन्फेक्स से ओट से कुछ भी खा लेते हैं पर आज दूद कॉ हम कैसे चलका बनाते हैं चल्ह दाल का वैसे तुमा घर पर बहुत अच्छा बनाती थी हमको आता नहीं है यहां आने के बाद जैसे तैसे सब casino कर दक देख जिक है परते हैं तो अभी डाल दो तिन सिटी में होगा उसके बाद इसको कैसे फ्राइ करेंगे तो हम दिखाएंगे आप लोगों को तो यह दाल हो चुका है जब तक दाल हो रहा था तो इधर है माता सांग लिए और इसके लिए क्या-क्या चाहिए रेडी कर लिए प्याज, हरेमिच, अद्रक लशुन, टम हो रखे नहीं है तो वहाँ पर है तो अंकल बोलते हैं तुम लोग यूज कर सकते हो तुम लोग वहीं से लाते हैं और देखिए मेरे पास काटने का यह इसको बिहारी लैंग्वज में फसूल बोलते हैं अचली इससे जल्दी कट जाता है क्योंकि यह यह फसुल मेरी नानी मेरी मा को दी थी तो उनके पास बहुत इन से रखा हुआ था और एक बार मा मेरी पास आई थी तो उसमें कठल का सेजन था तो बोली कि तुम कठल का सब्जी बना के क्यों नहीं खाती हो तो उसमें चक्कु से उतना नहीं हो पाता था और सब जब काटके मिलता है मार्केट म मेरी नानी का निशानी है , यह मेरे पास basic जल्दी कट जाता है , वे कितना छोटा सा है है hiç अब यह धोरा खराब हो गया तो यह जाएंगे, तब यह तो इरह भर जाएंगे तभी बन पाएगा, तब किसॉसी से काम चलार यह है ते भी क INF- भी हो हो गया यह और थोड़ा इसमें पानी कम होना चाहिए पर मेंसे जादा हो गया कोई नहीं किसी को देना नहीं है खुद खाना है तो वैसे देख जो तो सेस्टी ही दीख रहा और यह बन गया है तो यह हम निया पत्ती डाल दिये इसमें यह बनके रेटी हो गया देखिए पस्टेशना से पुरा हालत खड़ा फोगया गैस के पास बैठे बैठे किपी फैन बंद है रूम में में ही मेरा किचन है जिसके कारण बहुत जादा गर्मी लग रहा और गर्मी है भी वैसे बहुत जादा तो क्या करें खाना इसमें बनाना है और बुक भी लग रह तो य कहिंग विद्ध हो गया रोटी दाल चनादार और य अम इसी को अब हम कहाएंगे तो ये मेरा खाना बनके रेडि हो गया आप इसको हम खाएंगे पुरा पशीना से भेग गये है और हालत खराब तो अब इसको खाने के बाद हम रेस्ट करेंगे और रेस्ट करने के बाद पढ़ना लिखना स्टार्ट होगा, दो बजे तक हम उड़ जाएंगे सोकर क्योंकि रात में भी अच्छा से नहीं हुआ है, बहुत ही जादा गर्मी था, पुरा परिशान हो गये थे, और सुबहीं तो अब इसको खाके रेस्ट करेंगे, रेस्ट करने के बाद पढ़ना लिखने स्टार्ट होगा, तो कैसा लगा मेरा वीडियो आप सब बताएं कमन सेक्शन में, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें, सेयर जरूर करें मेरे चैनल को औ आप समना सब्सक्राइब करें